हेलो बच्चों, I am archana choudhary. आज का टॉपिक है सेल डिवीजन। अभी तक हमने देखा कि सेल डिवाइड क्यों होती है, आज हमें देखना है सेल डिवाइड कैसे होती है। हमारे शरीर में दो टाइप की सेल होती है, एक सोमैटिक सेल और एक जर्म सेल। जर्म सेल के एक्सेप्ट जितनी भी सेल होती है उनको कहते हैं somatic cell. Soma means body, मतलब बॉडी में जर्म सेल के अलावा जो भी सेल होती है उन्हें कहते हैं सोमैटिक सेल। इनमें होता है mitosis और जर्म सेल में होता है मियोसिस। mitosis में क्रोमोसोम की संख्या समान रहती है और मियोसिस, मियोन मीन्स होता है कम करना, इसमें एन होती है, हैप्लॉइड नंबर होती है और इसमें 2n diploid number होती है। डिप्लॉइड मीन 46 क्रोमोसोम और हैप्लॉइड मीन्स 23। तो जर्म सेल में क्रोमोसोम की संख्या होती है 23 और सोमेटिक सेल्स में होती है 46। इससे पहले कि सेल डिवीजन को समझे, हमें थोड़ा क्रोमोसोम के बारे में पढ़ना होगा। क्रोमोसोम्स एक ये स्ट्रक्चर है और ये एक ये स्ट्रक्चर है, ये है, ये है। इसमें एक्चुअल में क्रोमोसोम कौन सा है? ये है या ये है या ये है या ये है। एक्चुअल में क्रोमोसोम ये भी है, ये भी है, ये भी है और ये भी है। क्रोमोसोम गिना किस जाता है? इसको कहते हैं सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर जो प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होता है ना क्रोमोसोम में, उसे कहते हैं सेंट्रोमियर। क्रोमोसोम संख्या सेंट्रोमियर से गिनी जाती है, जितने सेंट्रोमियर की संख्या होगी उतने ही क्रोमोसोम होंगे। तो ये क्या है? ये है डीएनए का मॉलिक्यूल, इसको कहते हैं क्रोमेटिड। क्रोमेटिड, एक क्रोमेटिड में डीएनए का एक मॉलिक्यूल होता है, ऐसे डीएनए का एक मॉलिक्यूल होता है। और ये क्या है? रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए है। सेंट्रोमियर तो एक ही है ना, तो इसलिए क्रोमोसोम की संख्या कितनी हुई? एक। और ये क्या है? ये क्रोमेटिड है, यानी डीएनए के रेप्लिकेशन है। 1, 2 और 3। डीएनए कितनी बार रेप्लिकेट हुआ? 2 बार। ये ओरिजिनल है, 1 और 2 बार। क्रोमोसोम तो एक ही है ना। सेल डिवीजन 2 टाइप का होता है, एक mitosis और एक मियोसिस। mitosis एंड दूसरा मियोसिस। mitosis में 2n chromosome और मियोसिस में n। 2n means 46 chromosome होते हैं और इसमें होते हैं 23। आज का टॉपिक है mitosis. नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे मियोसिस।
Cell division को टू टाइप में डिवाइड किया जा सकता है, इंटरफेज और एम फेज। एम फेज मतलब mitosis या मियोसिस, और इंटर मीन्स दो के बीच में, और फेज दो फेज के बीच की अवस्था को कहते हैं इंटरफेज। यानी एक डिवीजन हुआ mitosis या मियोसिस, दूसरा डिवीजन हुआ, उसके बीच की जो अवस्था है उसको कहते हैं इंटरफेज। इंटरफेज इसे रेस्ट फेज भी कहते हैं। एक्चुअल में ये रेस्ट नहीं है, ये मोर एक्टिव फेज होती है। वो तीन फेज में डिवाइड होती है, G1 phase, S और G2 phase. इसे फर्स्ट गैप फेज कहते हैं, इसे सिंथेसिस फेज कहते हैं, उसे सेकंड गैप फेज कहते हैं। G1 phase में सेल ग्रो होती है, साइटोप्लाज्म, सेल ऑर्गेनेल्स और सेल का साइज डबल हो जाता है। क्यों डबल होता है? क्योंकि उसको डिवाइड करना होता है, इसीलिए हर चीज क्या होती है, डबल हो जाती है। प्रोटीन सिंथेसिस डबल हो जाता है, साइटोप्लाज्म, सेल ऑर्गेनेल्स सब क्या होता है, डबल हो जाता है। मान लो कोई एक चीज है, हमारे पास एक एक चीज है, हमें किसी को भी दूसरे को एज ए टीज देनी है, मतलब जो हमारे पास है इतना ही दूसरे को देना है। कैसे देंगे? तब तक हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, मतलब उस चीज को डबल नहीं करेंगे, तब तक आधा आधा कैसा हो सकता है, आप नहीं हो सकता ना। तो उस चीज को डबल करना होता है। वो पूरी सेल जो ग्रोथ डबल साइज हो जाती है, सब चीज डबल हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसको डिवाइड करना है डिवीजन के लिए। इसमें क्या रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए नहीं होता है, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए नहीं होता है। एस फेज में क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होता है, लेकिन क्या होता है, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए होता है। डीएनए डुप्लीकेट हो जाता है, डीएनए डुप्लीकेट हो जाता है। G1 और एस फेज के बीच में एक चेक पॉइंट भी होता है। ये देखना होता है, एस फेज में जाने से पहले ये देखना होता है किस चीज की कमी तो नहीं है, हर चीज डुप्लीकेट हो गई, हर चीज ओके है, तभी डिवाइड होगा। तो डिवीजन होता है। G1 phase के बाद आता है फिर एस फेज। उसके बाद अगर कोई भी सेल एस फेज में घुस गई तो उसको डिवाइड करना ही होता है, क्योंकि डीएनए डुप्लीकेट हो जाता है। नहीं तो सेल की तो पहले भी जरूरतें पूरी हो रही थी ना, जितना उसके पास था काम चल रहा था, क्या जरूरत थी रेप्लिकेट ऑफ डीएनए करने की। जब रेप्लिकेशन हो गया तो इसका मतलब निश्चित रूप से सेल को डिवाइड करना है। उसके बाद सेल साइकिल पहुंचती है G2 phase में। इसमें बाकी की प्रोटीन सिंथेसिस होती है, कुछ कमी रह जाती है उसकी पूर्ति होती है, और एक चेक पॉइंट भी होता है, देखना होता है कि जो कुछ भी अब तक हुआ है सब सही हुआ है ना। अगर सही हुआ होता है, अगर सब कुछ सही होता है तो G2 phase में सेल पहुंच जाती है।
उसके बाद आता है M phase, cell division. Most of the cell इसी फेज में रहती है, मोस्ट टाइम इसी फेज में रहती है, इंटरफेज। एम फेज एक छोटे से ड्यूरेशन के लिए होता है। आज हमें देखना है mitosis. It is also called somatic cell division और इक्वेशनल सेल डिवीजन। इक्वेशनल क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें हर सेल में 46 ही क्रोमोसोम होते हैं, इसीलिए इसे बोलते हैं equational cell division. Somatic cell में होता है, जर्म सेल के except. Chromosome number is kept constant in the daughter cell. जिस सेल में डिवीजन हो रहा होता है उसे कहते हैं मदर सेल। मदर सेल जब ये डिवाइड होती है mitosis से, एक सेल से दो सेल बनते हैं, इसे बोलते हैं daughter cell. In plant discovered by Strasburger. Strasburger ने mitosis की खोज प्लांट सेल में, इन एनिमल में वोल्टर एंड फ्लेमिंग ने की थी। Mitosis consist of 4 phase. Mitosis 4 phase का बना होता है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। प्रोफेज, प्रो मतलब पहला, पहली अवस्था, फेज अवस्था। ये लॉन्गेस्ट फेज होता है, सबसे लंबा फेज होता है। Condensation of chromosome begin, chromosome का कंडेंसेशन शुरू हो जाता है, क्योंकि इंटरफेज में क्या है, ये थ्रेड लाइक होते हैं, क्रोमेटिन नेटवर्क मिलता है इस तरह से। ये क्या है, क्रोमेटिन नेटवर्क। क्यों मिलता है क्रोमेटिन नेटवर्क? कोई लेटर है, बंद है, क्या उसे पढ़ा जा सकता है? नहीं ना, उसे पढ़ने के लिए उसे खोलना पड़ेगा, उसे खोल के उसे पढ़ना पड़ेगा कि उसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो डीएनए जो होता है क्रोमोसोम में, वो पूरी खुली अवस्था में होता है, ताकि पढ़ सके कि उस पर क्या क्या लिखा है, क्या प्रोटीन बननी है, क्या मैसेज है, क्या डिवीजन से पहले क्या तैयारी करनी है, वो सब कुछ लिखा होता है डीएनए पे, इसीलिए इसको खोलना पड़ता है। और चूंकि एक बार इंफॉर्मेशन मिल गई ना, सब कुछ बन गया G1 phase में, S1 में, G2 phase में, तो अब क्या है, प्रोफेज। तो इसमें क्या है, कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम बिगिन हो जाता है, ताकि जो डिवीजन होता है ना वो इक्वेशनल हो सके। क्योंकि कोई फैली चीज है, बहुत बड़ी है, उसे बीच में से काटना मुश्किल होता है। अगर उसे कंडेंस कर दिया, मान लीजिए ये बहुत बड़ी सी शीट है, इसे बिना नापे हमने काट दिया, कहीं से भी कट सकता है, कहीं से बड़ा और कहीं से छोटा, क्या हमें तो इक्वेशनल डिवीजन चाहिए, तो क्या होगा, ये क्रोमोसोम जो है कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा, कंडेंस हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा, ताकि वो आराम से इसे काटा जा सके। Centriole begin to move to opposite side. Nucleus के पास में सेंट्रोजोम नामक स्ट्रक्चर होती है, सेंट्रोजोम वो बनी होती है टू सेंट्रियोल्स की, वो जो है मूव करना शुरू कर देती है अपोजिट पोल। अपोजिट पोल मान लिया ये न्यूक्लियस है, ये इसका एक पोल, ये इसका पोल। जैसे अर्थ पे होता है एक इमेजिनरी इक्वेटर लाइन होती है, इमेजिनरी होती है, ये इक्वेटर है, ये इसका नॉर्थ पोल, ये इसका साउथ पोल, ऐसे ये इमेजिनरी लाइन इसमें बना देते हैं। ये इसका इक्वेटर है, सेल का इक्वेटर, ये इसका एक पोल, ये इसका दूसरा पोल। जो सेंट्रियोल है, सेंट्रियोल जो है एक इस साइड और एक इस साइड मूव करना शुरू कर देती है। कैसे? सेंट्रियोल के बीच में मिलती है माइक्रोट्यूब्यूल्स जो उनको पुश करती है। मान लीजिए एक ये सेंट्रियोल है, एक ये सेंट्रियोल है, इसे बॉल के रूप में समझ सकते हैं। एक ये बॉल है, एक ये बॉल है, इसे एक स्टिक से इधर पुश किया, इसे दूसरी स्टिक से इधर पुश किया, तो ये गैप बढ़ता चला जाएगा और ये बॉल इधर आएगी और ये बॉल दूसरी तरफ आएगी। इस तरह से ये दो सेंट्रियोल हैं, इनको पुश कर रही है कौन? माइक्रोट्यूब्यूल्स, एक इस पोल की तरफ, दूसरी इस पोल की तरफ। तो एक इधर आ जाती है धीरे धीरे और एक इधर आ जाती है, और माइक्रोट्यूबुल बनाती है स्पंडल फाइबर, इन्हें न्यूक्लियर स्पंडल फाइबर बोलते हैं। Nuclear membrane and nucleolus disappear. Nuclear membrane जो होती है वो डिसअपियर हो जाती है, कहाँ चली जाती है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के पास होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है, पिछली स्लाइड में पढ़ा था। तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का हिस्सा बन जाती है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, क्योंकि नियम है ना, कोई भी चीज जो ना तो बनाई जा सकती है ना नष्ट की जा सकती है, कंजर्वेशन लॉ। और जो ये न्यूक्लियोलस कहाँ चला जाता है, कैसे डिसअपियर हो जाता है? न्यूक्लियस बना होता है आरएनए और प्रोटीन का, RNA plus protein, RNA plus protein का बना होता है। तो ये आरएनए और प्रोटीन के कंपोनेंट में बिखर जाता है, तो इसलिए डिसअपियर हो जाता है न्यूक्लियोलस भी और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी। Nuclear spindle form by microtubules. जो माइक्रोट्यूब्यूल्स थे जो पुश कर रहे थे सेंट्रियोल को, उनसे बनते हैं स्पंडल फाइबर। तो प्रोफेज अवस्था में क्या होता है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाती है, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है, सेंट्रियोल जो है अपोजिट साइड मूव करना शुरू कर देती हैं और माइक्रोट्यूबुल से न्यूक्लियर स्पंडल बनते हैं। मेटाफेज, मेटा मतलब बीच की अवस्था। बीच की अवस्था क्रोमोसोम जो है बीच में आ जाते हैं। बीच में कहाँ? इक्वेटर लाइन पे। इक्वेटर लाइन बीच में एज्यूम की थी ना, ये काल्पनिक है, इमेजिनरी लाइन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्रोमोसोम है अपने आप को अरेंज कर लेते हैं ऐसे। वैसे 46 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन हमने दो ही मान लिए, ठीक है, दो क्रोमोसोम। और जो सेंट्रियोल, जो अपोजिट साइड आ गई थी उनसे क्या निकले थे? Spindle fibre. ये जो स्पंडल फाइबर है अटैच हो जाते हैं सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर क्या है? Primary construction of chromosome. ये यहाँ पे ये सब रैंडमली है, ठीक है ना, रैंडमली चल रहे हैं, कुछ ये सीधे भी निकल जाते हैं, जहाँ गैप है वहाँ सीधे निकल गए, जहाँ पे सेंट्रोमियर मिल गया वहाँ पे। Chromosome arrange themselves on equator of nucleus. Equator पे अपने आप को अरेंज कर लेते हैं। Maximum condensation of chromosome, chromosome का यहाँ मैक्सिमम कंडेंसेशन हो जाता है, मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, सबसे ज्यादा ही सिकुड़ जाते हैं। Spindle fibre get attach to centromere, centromere से अटैच हो जाते हैं। The metaphase give the best count of chromosome, क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा कंडेंस हो गए हैं, मैक्सिमम कंडेंस हो गए हैं, तो क्रोमोसोम को आसानी से गिना जा सकता है। तो ये मेटाफेज, मेटाफेज में क्या हुआ, एक तो सेंट्रियोल से जो स्पंडल फाइबर निकले थे वो सेंट्रोमियर से अटैच हो गए और मैक्सिमम कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम का हो गया। और सबसे मेन क्या है, क्रोमोसोम ने अपने आप को अरेंज कर लिया इक्वेटर पर। नंबर तीसरे फेज है एनाफेज। एनाफेज क्या शॉर्टेस्ट फेज है, स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर है, क्योंकि ये जो दो क्रोमेटिड है जिसका रेप्लिकेशन हुआ था इंटरफेज में, ये कहाँ जुड़े हैं? सेंट्रोमियर पर। तो जब भी तो ये सेपरेट होंगे ना, जब इन सेंट्रोमियर का स्प्लिट होगा, ये जो सेंट्रोमियर है बीच में से स्प्लिटिंग हो जाता है, इसका टूट जाती है ऐसे। ये क्रोमोसोम है और ये सेंट्रोमियर, यहाँ पे ये स्पंडल फाइबर जुड़ा और ये स्पंडल फाइबर कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर दिया, मतलब ये सिकुड़ना शुरू कर दिया, इसने इसको पुश करना शुरू कर दिया। पहले तो क्या था, ये क्रोमोसोम ऐसे था, जब ये सेंट्रोमियर स्प्लिट हुई तो इसने अपना ऐसे खींचा, क्योंकि ये तो सेंट्रोमियर से जुड़ा है, तो ये जो चीज है ना सेंट्रोमियर, ये तो ऊपर आ जाएगी और ये जो आर्म है, ये आर्म बोलते हैं, ये पीछे की साइड हो जाएगी। Spindle fibre contract which are attached to the centromere. Chromosome moves toward pole. The shape of the chromosome is study in anaphase. तो क्रोमोसोम किधर मूव करना शुरू हो गया? पोल की तरफ। The shape of chromosome की जो शेप है एनाफेज में स्टडी की जा सकती है। कैसे? ये तो सेंट्रोमियर है ना, क्योंकि जैसे ही सेंट्रियोल के स्पंडल फाइबर ने इसको खींचा तो इसकी आर्म ऐसे हो जाती है। अगर ये बीच में है बिल्कुल सेंट्रोमियर, तो कैसा शेप होगी इसकी? वी शेप होगी, वी शेप हो गई। इसको कहते हैं मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम। अगर मान लिया ये क्रोमोसोम है, और इसका सेंट्रोमियर बीच में ना होकर ऐसे है, तो जब ये ऐसे खींचेगा ऐसे स्पिंडल फाइबर तो शेप कैसे हो जाएगी, एल शेप। तो इस तरह जो शेप को स्टडी की जाती है एनाफेज में, इसको कहते हैं सबमेटासेंट्रिक। टीलोसेंट्रिक भी होता है जो बिल्कुल ऊपर सेंट्रोमियर होता है। Last telophase, it begins when the chromosome have reached the pole. जब क्रोमोसोम बिल्कुल अपने पोल पर पहुंच जाते हैं ऐसे। This phase characterized by the appearance of the nuclear membrane and the nucleolus. इसमें क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस रीअपियर हो जाते हैं। Nuclear membrane is organized by the endoplasmic reticulum. क्योंकि जब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हुई थी तो किसका भाग बन गई थी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। तो जिसने ली है वही तो देगा। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने ली थी और इसी से क्या बनेगी फिर, nuclear membrane. Chromosome uncoiled and expand. Chromosome किस में चेंज हो जाते हैं, क्रोमेटिन मटेरियल में। For chromatin reticulum nuclear spindle disappear. जो न्यूक्लियर स्पिंडल बने थे वो भी डिसअपियर हो जाते हैं। मतलब ये प्रोफेज से बिल्कुल रिवर्स कंडीशन होती है। जो प्रोफेज में होता है उसका उल्टा क्या होता है, टीलोफेज में। जब टीलोफेज में इस सब चीज का डिवाइडेशन हो गया तो उसके बाद में क्या है, साइटोप्लाज्म का डिवाइडेशन बचा होता है। साइटोप्लाज्म ही डिवाइड हो जाता है जिससे एक सेल दो सेल में डिवाइड हो जाती है। इसे कहते हैं cytokinesis. Mitosis accomplish not only the segregation of the duplicated chromosome into daughter nucleus. मतलब ऐसा नहीं है जो क्रोमोसोम का डुप्लीकेट हो गया दो न्यूक्लियस में डॉटर न्यूक्लियस में तो यहीं पे खत्म हो जाता है mitosis, नहीं, इसको कहते हैं कैरियोकाइनेसिस। इसमें तो न्यूक्लियस का डिवीजन हुआ है। But the cell itself is divided into two daughter cell. Cell किस में डिवाइड होती है, दो डॉटर सेल में, क्योंकि जो वो तो मदर सेल है ना, मदर सेल डिवाइड होती है दो में, इसको बोलते हैं daughter cell by separate process called cytokinesis. जब न्यूक्लियस का डिवीजन होता है तो बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस, जब साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है उसे बोलते हैं cytokinesis. At the end of which cell division completed, the plane and place of cell division formation is determined by the microtubule. Microtubule जो है एक फ्रेमवर्क का काम करते हैं जिससे सेल वॉल कहाँ बनेगी उसका प्लेन और प्लेस डिसाइड करते हैं क्या, microtubules. After decidation plane the phragmoplast arrange themselves and form the cell plate. Phragmoplast क्या है, ये गोल्जी बॉडी से जो मटेरियल आया था वेसिकल्स में पैक होके वो एक दूसरे से अरेंज होकर क्या बनाते हैं, एक फ्रेगमोप्लास्ट, उसको बाद में बोलते हैं cell plate. Cell plate convert them into the middle lamella. इस सेल प्लेट से क्या बनती है, मिडिल लैमेला। और जब मिडिल लैमेला पे सेलुलोज डिपॉजिट होने शुरू हो जाता है तो वो बनाता है primary wall.
Primary wall. On both side the middle lamella cellulose get deposited. This result in the formation of the primary wall. तो इस तरह से क्या है, mitosis डिवीजन कंप्लीट होता है। ये पूरा प्रोसेस प्रोफेज में क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस डिसअपियर होना शुरू कर देते हैं और लेट प्रोफेज में ये पूरी तरह से डिसअपियर हो जाते हैं। मेटाफेज में क्रोमोसोम है मिडिल में अरेंज होने लगते हैं इक्वेटर पे। एनाफेज में क्या है, सेपरेट होने लगते हैं और मूवमेंट इनका अपोजिट पोल की तरफ होने लगता है। स्पंडल फाइबर पुश करने लगते हैं इनको। टीलोफेज में दोनों न्यूक्लियाई अपोजिट पोल पे एकदम से चले जाते हैं और प्रोसेस होती है बाद में साइटोकाइनेसिस की, जिससे एक सेल दो सेल में डिवाइड हो जाती है। Significance of mitosis, mitosis के सिग्निफिकेंस क्या है? Main division of the growth, जितनी भी ग्रोथ होती है वो किससे होती है? mitosis से होती है। क्यों? क्योंकि इसमें क्रोमोसोम नंबर हमेशा समान रहता है। Produce genetically similar cell. Main division of repair, अगर कहीं इंजरी होगी, कोई चोट लग गई तो उसे रिपेयर किस डिवीजन से किया जाता है? mitosis से। तो ये इसके सिग्निफिकेंस है। आज का चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट था। एक बार फिर देखते हैं हमने क्या देखा। mitosis के चार फेज होते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। और इनके बीच का जो फेज होता है उसको बोलते हैं इंटरफेज, जिसमें सेल अपने आप को प्रिपेयर करती है फॉर the division. Prophase मतलब पहली जो अवस्था होती है, इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस डिसअपियर शुरू हो जाते हैं और सेंट्रल अपोजिट पोल की तरफ बढ़ने लगती है। मेटाफेज में क्रोमोसोम इक्वेटर पर अपने आप को अरेंज कर लेते हैं बीच में और मैक्सिमम ये कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं, कंडेंस हो जाते हैं, जिससे इनकी काउंटिंग बेटर हो सकती है। सबसे बेटर काउंटिंग मेटाफेज में होती है। एनाफेज में क्रोमोसोम जो है पोल की तरफ बढ़ने शुरू होते हैं, उनका मूवमेंट होता है पोल की तरफ, और टीलोफेज में ये पूरी तरह से पोल पे पहुंच जाते हैं। उसके बाद की अवस्था होती है साइटोकाइनेसिस, जब सेल डिवाइड हो जाती है दो में। सिग्निफिकेंस है main division of growth, produce genetically similar cell, main division of repair. ठीक है बच्चों, आज का टॉपिक यहीं खत्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, खुश रहिए।